नवस्कार, News24 टेलिवीजन को पाउर न्यूज मा तपाईलाई हार्दिक स्वागत छा, म संगम बानिया दसक्रण्द, दक्षिनी सीमा चेत्रमा भारते फक्षले नेपाली लाई गरने धिशो मिचोर अत्या चारले सीमा नाय कुष, सीमा चेत्रमा नेपाली हरू कहीले कूटिन्चन, कहीले लखेटिन्चन तो कहीले आफनोई भुमिलाई, आफनो भंदा मर्नू परने बाद देता भारते सिमा सुरक्षय वल SSB रा प्रहड़े गरने तान्डबले नेपाली लाई दुख दिने गरे कुषा पचिलो पठक बर्धिया को गुलरिया नगरपाली का ओडा नमर 9 का 22 बर्शिया याकूब अली सेस्र 38 बर्श का नकुन्ना सेस्लाई पक्राव गरी भारते प्रहड़े जवर जस्ती बलातकार जस्तो जगन्य अपरात को मुद्दामा मुद्दा चलाये कुषा नेपाली लाई साम्मानिय जगरडा को विशेला इलेर भारते प्रहड़े इना जूटो मुद्दा दर्ता गरेओ आजको पाओ न्यूज एसाई विशेमा केंदरी छा भारतिय प्रहरी द्वारा दुई नेपाली पक्राव बर्दिया का दुई यूवा भारतिय प्रहरीको गिरफ तारिमा परेगा शन नेपाल भारत सिमा जोडियेकु बरदिया जिल्लाको सदर्मुकाम गुलरिया नगरपाली का उडा नमबर 9 मा बसनी दुई जनलाई भारतिय प्रहरिली नेपाली भुमिबाट पक्राव गरेक हो पक्राव पर्नेमा गुलरिया नगरपाली का नौ निवासि बाउन्य बर्षिया याकुब अली सेश्रा और तिस बर्षिया ननकुन्ना सेश्रहे काशन आफनो खेतमा काम गरी रहेका उनी हरुलाई नेपाल भारत सिमाना को दस गजामा भारतिय प्रहरिले बोलायर पक्राव गरेको आफन तले बताये का छन। गुलरिया नौका इस्थानिय युवाहरु बेज बिवाद भाय को थियो। भारतिय प्रहरिले ती नेपाली लाई पक्राव गरे बलात कार को मुद्धा लगाये को इस्थानिय बाद सिम्धाले बताये का छन। नजीक शाये बादर नजीक शाखेत तेसमा काम गरे रहा थियो। अब ध्वका बाजी गरे रहा आयरा पुलिस समातरे लगे। वहां पर अब फिर हमारा लड़का बोला तो उसको मारी चाल लोग मिलते हैं। नेपाली भूमी मां लगाये को आप नटिपन आग्रह गरे का यूवालाई 81 बलातकार को मुद्दा लगाये रा पक्राव गर्नू न्याय संगत नभायको भंदै इस्थानिय ली बिरोद गरे काशन। नेपाल प्रहरीर भारतिय प्रधान को रुह बर्मा उनिहरुलाई छाडिये पनी भारतिय यूवा हरुले बलातकार को जूट्टो मुद्दा सहित भारतिय प्रहरीको मां उजूरी दियेको इस्थानिय को भनाई छा। खाले पुरवा गाउं को खेत मा काम गरी रहे को समय मा भारतिय प्रहरीली पक्राउगरी लगे को इस्थानिय बासिंदा एबं प्रतेक्षे दर्सिले बताये काछन अब तो खेति प्रतेक्षे दर्सिले अब आपने लाइव अच्छा आपने लाई लिए रहे इंगी अमा बलतकार को केस लगवाये छान थाम रोगां को दूजना याग आग युटा याकोपली शेक तो बाउन बर्स को तो तो नंकुन्ना सेक मेरो नाम आए चाग ता भाई चाग युटा इस्तो इस्तो करये है सबचेस केस मेरे को लागे सके अबर रेक्षिदेंट भाया थी युटा गहर माभी युटा लख़ा सबला भायट रहता है थी हूँ देखे कुछ हैना इंडिया मा तिम्रो नाम पनी रिपोर बाशा? तरबन तिम्रो नाम लिए र पकड़ नाम तो? सनिवार उनिहरुलाई दस गजा छेत्रमा बोलाएर भारतिय प्रहरिले पक्राव गरी लगेकु भायपनी उनिहरुलाई कहा लगियेकु भन्नेबारे परिवार इस्थानिय बेखा वर्छन अहिले सम्मा उनिहरुक कहा छन भन्नेबारे थाहा समेत हुन सके गुछाईना बिना कारण उनिहरुलाई पक्राव गरी भारत तर्फ लगिये पच्छी इस्थानिय बास सिंदाले नीशर्त रिहाई का लागी पहल गरी दिना गुलरिया नगरपाली कालाई अनुरोद करे काशन। पक्राव परेका उनिहरुलाई पहराई जिल्ला को मुर्तिहा कोट वाली मा राखिये को बुजिये कोशा। बरदिया जिल्ला को विभिन्ना इस्थानमा भारतिय प्रहरी बात एस्था घटनाहरु दिन हुझ जसो भई रहने इस्थानिय बास सिब बताऊशन। भई बताऊशन। लेके जाएके तो अभी हम रेक्वेस्ट करीद है नेपाली पुलीस से थी कोई अक्षन ले और जाएके शुला कराऊ है। लेके जाएके तो अभी हम रेक्वेस्ट करीद है। चित हवा का भारतिय नागरे खरू बताऊशन। पकड़ करके थाने में ले गए आप छीहत्तर का बलतकार का रेपा केस लुपे लगाया जाता है। हमारे ग्राम सभा गुमना भारो के परधान भी सिकनिचर करके आएं आपके नैपाल के चोकी में। वहाँ पे जगडा बिवात का मामला था, ये काम का मामला था, वहाँ पे ना कोई लड़की का मैटर था, ना कोई उल्टा सीधा मैटर हुआ था। ये हम लोगों के आपको के बीच में हुआ है। सामन्य बिवाद मा परेका यूवालाई, बलतकार को आरोप मा भारती प्रहरीले, पक्राओ गरेर भारत तरफ लगे पच्छी, जिल्ला प्रशासन कारलाया बर्दियाले, के गरीर है को सब हनी प्रश्नगर्दा, प्रमुख जिल्ला अधिकारी राम बहादुर कुरूंग वां इस बारे भन्चन। बहारती प्रहलु पहरु कुरू प्रव्ом। भारती पॉवालाई मुख जिए, बहारती प्रहुां। कि अधिता थिरुन आमी लागने करें, यदी तेस्ट भाग हो ने तो आमी जिला प्रोड कालें चुमाले, पुतागा प्रोड ले समन्मेदर करें पाउस्ता चुमाले, तेस्ट नहुस वने चान्स माले, यद्ट आवड़ पक्रें लो एक तो पक्यविन विन्योगा, यद्ट खाले पुरवा का इस्थानिय बास्सिंदा हरुलाई भारतिय प्रहरीले पक्राव गरेको भन्ने बारे इस्थानिय बास्सिंदा को भनाई पछी, आफुले प्रमुक जिला अधिकारी संगर जिला प्रहरी कारेलाय का प्रमुक संग कुरा गरेको गुलरिया नगरपाली का मोक्तिनाथ या दवले बताय काशन। उनले ततकाल भारतिय प्रहरीले पक्राव गरेका द्वी नेपाली लाई नो छोडे मंत्रा लएस्तंग कुरा गर्ने समेद जान कारी दिये। नेपाली लेपाना अवस्याओ को नेपाल को भूमी में काम गधे राथे को आवस्ता में इंदीया का प्रहरी आया रतिने रुले बोला है मुलोदा खेरी नुमीज लेंड माती दिलूगाए धिने रूल नेपाल को खुला सिमा नाको फाइदा उठाउदे भारती ए शुरक्षा कर मिले कहिले सिमा मिशन उद्धत हुन्छन तक कहिले नेपाल पसे र नेपाली लाइनेई पक्राव गर्ना इसको पछिलो उदाहर्न बनेको छा बर्दिया सदर्मुकाम गुलरिया नगरपाली का र दुई युवा पक्राव प्रकरण सिमा छित्रका नेपाली र भारती ए बीस भायको साम्माने बिवादलाई लियेर युवा हरुलाई बिना कसुर प्रतिसोज सादने इसाबले बलातकार को मुद्धा लगायको नेपाली ले आरोप लगायकाशन नेपाली भुमी में आयरा उनिहोडले पक्राव गरी जु निसाबले बलातकार को मुद्धा लगाये त्यो नियायोचित नभायको सिमा छित्रका मानी सरुको भनाई चा हामी बाकी संदर्बसाई ताउने सोतर ते सगी 21 बिस्ताम दसक्वेंद News24 टेलिविजन मा पाउर नियूज हेर दे हुँच तापाई र हामी नेपाल र भारत बीच को सिमा छित्रमा नेपाली माती भईरायको ज्या जतिको विशेमा केंद्री छाउन रा आव प्रस्तुत गर्चाउं आखिर कईले सम्मा एस्तो पीडा सहेर बसने अव जई संदर्बा बर्साउं देखी भारत को हे पाहार मिचाहा प्रविर्ति बाट प्रताडिद छा नेपाल यो सोत्ते हो सिमा नामा भारतिये सुरक्ष्या बलको दमनकारी प्रविर्ति उस 2023 फागुन मा कंचंपूर को पुनर्बास आठ मा कलवर्ट निर्माट गर्ने विशय मा ब्यवाद हुंदा भारतिये सुरक्ष्या कर्मी को गोली बाट तेस्थाने गोविंद गोवतम मारी एका थिये सो घटना पचिपनी सिमा वर्ति छेत्र मा भारतिये पक्षे को ज्यादती घटेन तेस पचिपनी बारंबाल सिमा मा भारतिये पक्षे को दमन चली रह्यो तेस्तई सोहिप वाग मा नेपाली माथिको अत्याचार पनी उस्तईश चाहे सिमा होस चाहे नागरिक लाई दुख इसे बात माप तुम कहा तो मरे घरमा भुष्य मारी नहें बलक्तार के नहें भी आत्मी आजे लगें लगाएं लगें लगें नहीं हैं तेस्तही नेपाली हरुले सिमा को विशय मा आवाज उठाउँदा भारती पक्षले नेपाली हरुमा थी बल समेद प्रय गरे को दुखत उदाहारन हरुछन। भारत को ज्यादती र मनमानी एतीमा मात्र सिमित रहेन। मुदा हुदा नेपाली नागरिक लाई जूठा मोद्दा लगाएर गिरफ्तार गर्न समेद भारतीय प्रहरी पछी परेन। यो अबस्ता बाट सिमा का नेपाली हरु गुजरी एका शन। येस्ता घटनाले सिमावर्ती छेत्र मा भारतीय पक्षे को ज्यादती न घटे को तथिया तारबार प्रकरणले उष्टी गरेको छा। अफिजरी नेपाली लए शिमाणा मा आयर दादागरी देखावने भारतीय पररी वाठीय पररी जैले पनी निर्वली आ नेपाली हरु लाइने हेपी रहेका छन। यो यहता बर्धीया उधारण मात्र हो। कंचनपूर देखी लिये रा पुरुवा सम्म एसता भारती परहरी ओरले कती नेपाली ओरले पकड़ाओ गरे बनने तथ्यांका अईले नेपाल सरकार सम्म पनी देखी दैना तेसे अईले अईले जिल्ला का सरकारी निकाय अरू सूते रा भशे को अवस्ता चा दुई नेपाली ले पकड़ाओ गरे रा भारत पुराओ दापनी अईले सम्मंदित निकाय अरू केई बोलना सकी रह का चैना बारंबार प्रस्ण गर्शन ना गरी आमरो राष्ट्रेता खोई आमरो स्वाबिमा अन खोई तरा एस बिशाय मा देश चुक का सम्म बोलना नसकी बारत संग निरिहता प्रस्थुत गरी रह को च नता जनताको पिडामा सांतोना छ नता पूर्खाले आर्जन गरीदियेको भुगल को नई परवाहा छ यस बारे गुलरिया नगरपालिका का प्रमोख मुक्तिनाथ यादव भन्छन इतम मैं यो गलत हो मक्य भन्ना चाहांचू परधान मंतरी भारत कारोंधाकिरी नेपल मा सबका साथ सबका विकास तो नेपल मा पनिया हुशा तरह वहां का परशासन ले हमरा नेपल का जनताले आनावस्यक दुग दिराखे तो शाख तैसमा मले एक दुमें चित दुगे को इंडिया का परशासन ले हमरा नेपल का जनताले आनावस्यक दुगे को नाम मा भायका सबे अत्याचार साइए शन बोलनु परधान देश राष्ट्र राष्ट्यतार स्वाभिमान भनेर गर्भीलो चाती बनावन का लागी देश बलियो हुना जरुरी श असल जिमेकी का न दुष्ट प्रविर्थिको खेती नेपाली का लागी सया हुना सक्दैना ये सर्थ इदिसे मा सरकार गंभीर बनने बर्शा शिमा चेत्रमा साम्मानने विबादलाई लेर भारते प्रविले नेपाल बाट दुई जना युबकलाई पक्राव गरी जबर जस्त बलातकार जस्त जगण्य अपरादमा मुद्धा चलाय कुशा यो उनाई हालतमा नियायोचित हुनाई सक्दैना तेसेले भारते पक्षे बाट भाईरे को जाजतीर हस्त शेप सिमा चेत्रमा रोकियोस्त रोकिनाई पर्शा भांचाओं हामी रिपोर्टिंग का लागी बर्दिया इस्तित टीवी जर्नलिस्ट जोती कुमार पंथिलाई धनेवाद रह एतीने आजको पाउ नियूज थप नियूज का लागी हामरो विपसाइट www.news.net.com मा हैन होला साथ है हमिलाई Facebook, Twitter यूट्यूब में पनी फालो गना सक्ना होंचा अईलेलाई बिरादिन होस हामी निरान तर्डियोज बाचाओं नमस्ते